ब्रेक की बाद आप सभी का एक बार फिस से बहुत स्वागत है और उधर बात करते हैं रायपूर की जापी सीम बगहिल की तरफ से बड़ा वायान सामने है स्पेशल मिमान से CRPF की टीम आई है और CRPF की वाहनों में बड़े-बड़े बॉक्स लाए गए है बक्सों में पैसे भी हो सकता है जिसकी कहीं पर दिन चांच नहीं की जा रही है CRPF के बाहरों के लिए जाच होने चाहिए निर्वाचन आयों इससे संग्यार में लेकर जाच करें कि जारें उसे चेकिंग होती है लेकिन CRPF के जो लें में भर के बख से भर बड़े बख से भर क्याए है उसकी चेकिंग नहीं हो रही है EDI जांच करें लेकिन निर्वाचन आयों से मैं कहना चाहूंगा कि इनके वहनों के भी चेकिंग होना चाहिए अनुमार रुप से क्योंकि भारती जन्ता पार्टी हार मान चुकी है और ये आखरी दाओं है कि बक्सों में पैसे भर भर के लाये जा रहे है और उसका उप्योग मद्दाताओं को प्रहोईत करेंट किया जाए इसलिए सभी वहनों की चेकिंग हासकर EDI और CRPF के वहनों की चेकिंग होना चाह सब्सक्राइब के साथ जुड़े हैं वैभव यहां पर ECM की तरब से भयान दिया गया है कि CRPF के जवान जिस वहन में आये उसमें बड़े-बड़े बॉक्सस मिलाए गए उसमें कहीने की पैसे होने की आश्रण का जुताई जा रही है और यहां पर EDI के साथ साथ यहां प कि वैभव क्या आप तक आवाज पहुंच पा रही है कि तो दुबारा हम संपर्क साधने की कोशिश करेंगे सयोगी से लेकिन देखिए यहां पर सीधा यह बड़ा आरो कई नकई लगाया गया है बीजेपी के ओपर बीजेपी हार मान चुकी है यह आखरी दाव हो सकता है बॉक्स लाए गए हैं और इसकी जांच नहीं हो रही है निर्वाचन आयो के साथ साथ एड़ी को भी यहां पर कोट किया है सूवे की मुख्या ने कि जांच होनी चाहिए संग्यान ले निर्वाचन आयो और जांच हो कि आखर इस बड़े-बड़े बॉक्स में है क्या है क् जिनाफ को प्रभावित किया जा सकता है यह आरूप लगाया गया है वैभव शेपान रीज जादा जानकारे के साथ उड़े हैं वैभव क्या आप तक आवाज पहुंच पारी है मेरी जी यहां पर सियम अगहिल की तरफ से बड़ा बयान दिया गया है सियार पीएफ के वहनों की जाच होनी चाहिए क्योंकि इसमें बड़े-बड़े बॉक्स है उसमें पैसा हो सकता है यह कहना है सियम का और जाच को लेकर बाकाइदा एड़ी को भी कोट किया है और निर्वा जो यूद्ध चल रहा है उसमें चुनाओं ही नहीं है बलकि चुनाओं में केंद्र सरकार भी निसाने प्रवक्ता संज्वे श्रिवास्ताफ हमासा जुड़ेवे संजी आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हुए नियूज 24 एंपी सीजी में संज्वे जी क्या आप तक हवास पहुच पा रही है आपका बहुत-बहुत स्वागत है सर नियूज 24 एंपी सीजी में सीम की तरफ से ये बड़ा बयान दिया गया है कि स्यार्पर के वाहनों का चेकिंग होना चाहिए क्योंकि इसमें बड़े-बड़े बॉक्से से और यहा मंतरी का ब्यान ने परशित कर रहा है कि हार तो उनोंने मान लिया है जब आदमी हार में खीजता है तो वो जलूल ब्यान देता है और किसी पर भी आरोप लगा देता है वही सिति मुख्यमंत्री जी की हो गई है वो बहुत ओवर कॉंफिटेंस पर चल ले थे कि सरकार संजे जी यहां पर यह कहा गया है सीम की तरफ से वाहनों की चेकिंग होनी चे क्योंकि उसमें बड़े-बड़े बॉक्स लाए गए है संजे जी यह आरोप लगा रहे है आपके उपर की बीजेपी जो है भार मान चुकी है और इसलिए कहिने कहीं आखरी दाओ हो सकता है कि उसको थोड़ा समझी एना आरोप लगाता है जो सब परिशान होता है वह परिशान होता है वह परिशन यह कि पर यह बहुत-बहुत स्वागत करती हूं सियम बगहिल के बयान के बाद यहां पे ब्यूजी पी के प्रवक्ता का काउंटर हमने सुना है उनका कहना है कि हार का यहां पे स्क्रिप्ट लिखा जा रहा है इस तरीके से बयान-भाजी हो रही है मेरे अगने में तुम्हारे क्या काम है तो आप क्यों कूद के आ रहे हैं आपका कूद के आना और जो जो और से चिलाना यह थाविद करता है कि जाल में कहीं ने कहीं कुछ काला है अगर यहां में कोई गलती नहीं है कोई तो जाच करवाई ये ना क्लियर कर जी जो इनका डाउंटे के अकम वो तो क्लियर हो जाएगा ना पर आरोफ लगाकर ये इस बात उसके कर दिया है और हारने के बाद किया स्ट्रप लिखा जाए तो इसकी तैयारी पहले से हो रही है कि क्या कहा जाएगा मुझे रख्टाओं कि तैयारी प्रास कर दी है और मैं धन्यवाद देता हूं माने मुप्रमाद करने के लिखे लिके कभी कभी सथी है देना के जवाद CRPF इसकी पर अप्रदा करें पर आरूप से बचने क्या है आर्पे सिंग जी विशम परसितियों में CRPF के भागेदारी सुलिशत होती है इसमें कोई शको शुबा नहीं है क्या आप लोगों की तरफ से कोई डाउट है CRPF के यहां पे उंगली उठाये जा रहे है यह कहना है संजेश्री वास्तर जी का पर आपके संजेश्रास्तों जी पूरी भारती अंता पाटी कान में तेल डालके सुलने भ्याम तेमाम प्रयास्यों को बाजूत आप यहां 15 सीट भी नहीं जीतने जा रहा है जो आपे 13 सीटे जीती थी वा अधीक 8 के 6 साथ होने वाली है तो यह दिमास से गलत समी निकाल द लिए और सबसे महत्कुन वारत में आपको बताता हूं कि राज स्थापना के वाद से यह मैं पांच वाच वाच वनाव शिराज में होते हो देख रहा हूं रमान सिंग के कारिकाल पर जब नकसरवाज यहां पर एकदम शरम पर था अब भी सियार्पियाज की यहां 150 से अधिक बटालिया नहीं आई थी यहां पर पूरा विश्वास और दाजे से आथ कहता हूं कि पहली बात जब केंद्रे ग्रह मंत्राले यह मानता है कि यहां पर नकसर लिए बहुत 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 शुक्रिया अब देखिए यहां पर चुनाव के लिए अब टाइम बचावाज सा तारीक को बस्तर संभाग मे नकसल प्रभावित इलाके में वोट कास्ट होना है और वहभव शेपांडे लगाता है हमारे साथ बने में वहभव जी जो यह बयान दिया है उसके बास से कई ना कई सियासी पारा और ज़्यादा हाई हो गया है होना स्वभावित है क्योंकि 36 गड़ में कॉंग्रेस पार्टी को मुकाबला ना स्रिफ बीजेपी से करना पड़ रहा है बलकि एडी से भी कॉंग्रेस पार्टी लड़ रही है और अब जो आरोप CRPF के तरफ से कॉंग्रेस के तरफ से लगाए गए हैं वो भी बहुत गंभीर आरोप है बिलकुई चुकि आपको पता ही होगा कि चुनाव में केंदरी फोर्सेस की जो है तैनाती होती है और उनकी महतपूर भूमिका होती है खास तोर पे जो सवेदन सेल इलाके होते हैं निरवाचन शेत्र होते हैं वहाँ पे उनकी मौजूद्गी होती है और वही सब कुछ होत सकता लेकिन अगर चुनाओ आयोग में कॉंग्रिस पार्टी जाती है और लिखित में ये सिकायत करती है कि CRPF के जो अधिकारी आ रहे हैं जो टीमें आ रही है और उनके बाक्स की जांच होनी चाहिए क्योंकि उन्हें आसंका है उसमें पैसे हो सकते हैं अगर इस तरह की चीजे है तो इसे चुनाओ आयोग को संग्यान में लेना भी चाहिए क्योंकि निस्पक्त चुनाओ कराना आयोग की बड़ी जिम्मेदारी है और दोनों ही पार्टियों के तरफ से इस तरह के गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं बीजे पी के तरफ से भी कुछ दिनों पहले ही इसी तरह की एक सिकायद की जिसमें यह आरोप लगा था कि जो जीले के अधिकारी है वो पक्छपात कर रहे हैं और तो लगते हैं लेकिन इस बार जो आरोप लगा है और सूबे की मुख्या द्वारा लगाया गया है देखें चुकि इसमें गंबीरता है इसलिए है क्योंकि केंद्री सुरक्षा बल निसाने पर है और मुख्यमंत्री भुपेज बगेल के तरफ से यह बयान दिया गया है लेकिन जैसा मैंने कहा चुकि यह तो अभी बयान है राजनितिक बयान इस तरह के आते रहते हैं एक प्र नहीं हो जाती बिल्कुल तब तक यह एक राजनितिक बयान के तौर पर ही देखा जाएगा तो देखता होगा कि क्या और कब किस तरीके से कॉंग्रस ने आपके शुकायत करती है उसके बाद क्या आक्शन निर्वाचन आयो की तरफ से लिया जाता है और इसका कितना आसर ग्राउंड जीरो पर लोगों पर देखने को मिलता है फिलाल मस्तार से बाच्वीत करने के लिए वैब अब श्रेपान रिया आपका बहुत बहुत शुक्र